अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, सबसे पहले जो खबर दोस्तों जो आ रही है, no plan to import water rumour baseless. साथियों, ministry of electricity and water, ministry of state social affair and community development जिनके हेड है डॉक्टर मासिन अल कोतैबी साहब ने बताया है कि एक अफवाह फैलाई जा रही है कि जो पानी जो है वो कुवैत के आउटसाइड यानी बाहर, कुवैत के बाहर भी दोस्तों पानी को सप्लाई किया जा रहा है। तो उनका क्लियर कहना है कि ये बिल्कुल अफवाह है और ऐसी अफवाहों में बिल्कुल विश्वास ना करें। ये एक तरह का र्यूमर फैलाया जा रहा है जो जो कि बिल्कुल बेबुनियाद है। तो दोस्तों ये र्यूमर जो काफ़ी वहाँ पे काफ़ी लोगों से फैलाया जा रहा है। अगली खबर साथियों आ रही Saudi Saudi citizen attempt suicide. साथियों बहुत ही अजीब घटना घटी दोस्तों, बताना चाहूंगा आपको। वहाँ पे कुवैत में एक सऊदी सिटीजन है जिनका उम्र 20 साल है, जो कि रहने वाला वो सऊदी अरेबिया का है। वो वो सुसाइड करने की कोशिश किया दोस्तों। वो एक ब्रिज है वहाँ पे जो कि जहरा हॉस्पिटल एंड तैमा के बीच में वो ब्रिज पड़ता है, वहाँ पे वो वहाँ से कूदने कूदने का कोशिश किया। फिलहाल दोस्तों उसकी जान बचा ली गई है, पर दोस्तों वो सुसाइड करने की, वो आत्महत्या करने का वो कोशिश किया। फिलहाल दोस्तों उसे हॉस्पिटल ले जाया गया, उस पर मतलब पूछताछ चल रही कि आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया, आखिर वो सुसाइड करने की क्यों कोशिश किया है। अगली खबर साथियों, सैलून वर्कर जैब। साथियों एक बहुत ही अच्छी खबर आ रही दोस्तों, बताना चाहूंगा कुवैत के तरफ से, कुवैत गवर्नमेंट की तरफ से कैंपेन चलाया गया वैक्सीनेशन के लिए, जिनमें से करीब करीब तेईस सौ वर्कर को वहां पे कोविड नाइन्टीन का जो वैक्सीन है दिया गया, जिनमें से बहुत सारे सैलून के वर्कर थे जो जिनमें से जो, जो बार्बर शॉप वाले थे और जो दोस्तों जो फेस वॉश वगैरह करते हैं, जो महिलाएं जो करती है ब्यूटी पार्लर वाली, उन लोगों को वहाँ पे वैक्सीन दिया गया है ताकि जल्द से जल्द कोविड नाइन्टीन से कुवैत पूरी तरह से उभर सके। अगली खबर साथियों जो आ रही है वो कोविड नाइन्टीन की ताज़ा अपडेट के बारे में दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा। नया टेस्ट दोस्तों वहाँ पे दस हज़ार तीन सौ नौ हुआ है चौबीस घंटे में और टोटल वहाँ पे दो लाख पचपन सॉरी पच्चीस लाख छप्पन हज़ार एक सौ पचास लोगों का कोविड की जांच किया जा चुका है। न्यू केस ग्यारह सौ छिहत्तर है, टोटल तीन लाख तीन हज़ार उनचालीस केस अब तक आया है। डेथ की संख्या पाँच है, टोटल सत्रह सौ इक्यावन लोग अब तक अब तक कोविड से मर चुके हैं। रिकवरी नौ सौ बत्तीस है चौबीस घंटा में, टोटल दो लाख अट्ठासी हज़ार दो सौ नवासी लोग अब तक कोविड से ठीक भी हो चुके हैं। डेली केसेस के बारे में बात करें तो ग्यारह पॉइंट इकतालीस परसेंट है, रिकवरी पंचानवे पॉइंट तेरह परसेंट है, सीरियस केस वहाँ पे एक सौ बावन है और टोटल एक्टिव केस में बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे है। तो दोस्तों ये पूरी ताज़ा अपडेट थी कोविड नाइन्टीन की। अब चल साथियों जो अगली जो खबर आ रही है, black fungus not contagious not link to Covid. दोस्तों ब्लैक फंगस के बारे में आपने जरूर सुना होगा, नहीं सुना तो मैं आपको बता देता हूँ। ब्लैक फंगस जो है वो सबसे ज़्यादा केसेस आपको इंडिया में सुनने को या देखने को आपको मिल रहा होगा। तो वहाँ पे दोस्तों fungi laboratory unit of Kuwait ministry health doctor जो खालिद अल ओबैद साहब ने ये बता दिया है कि ब्लैक फंगस जो है वो कोविड नाइन्टीन यानी कोरोना से कोई इसका लिंकअप नहीं है। तो दोस्तों ये अलग तरह की बीमारी है और ज़्यादातर दोस्तों ये पाया जा रहा है इंडिया में।
इंडिया में सबसे ज़्यादा इसको केसेस आपको देखने को मिल रहा होगा और सुनने को भी मिल रहा होगा। तो दोस्तों आपको डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ब्लैक फंगस कोरोना से कोई इसको ताल्लुकात नहीं है, ऐसा क्लियर वहां पे बता दिया गया है। तो ये कुछ अपडेट थी साथियों जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों के साथ शेयर कर दे ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट।